हाय गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप लोग? और आ, मैं हूँ DR NAVNEET KALRA और आज मैं बात करूँगा कुछ पेशेंट्स की। अच्छा, एक हमारा ना बनिया समाज है, बनिया समाज के पेशेंट्स जो है ना, वो इतने कूल होते हैं, इतने काम होते हैं, मतलब कि <laughs> उनको देख के कभी आपको लगता है इनको कोई प्रॉब्लम है। इनको इतनी प्रॉब्लम्स होती हैं, इतनी प्रॉब्लम्स होती हैं, कोई आम आदमी अगर सुन ले तो वहीं गिर जाए, लेकिन इन लोगों के लिए कुछ भी नहीं है, सब ठीक है जी, कुछ नहीं है जी। एक मेरे बंसल जी हैं और बंसल जी आए दिखाने के लिए, कम से कम सवा सौ किलो तो वेट है उनका। तो आके बैठे, मैंने कहा हाँ बंसल जी क्या हाल है, बड़े दिनों बाद आए हो। <laughs> हाँ जी थोड़ा सा बस वो बलगम वलगम जमा हो गई छाती, जरा देख लो डॉक्टर साहब। देखा, मैंने कहा हाँ ब्रोंकाइटिस हो गई है पॉल्यूशन की वजह से। और मैंने कहा बाकी कोई और प्रॉब्लम? <laughs> तो कहते हैं नहीं जी बाकी तो सब ठीक है जी। मैं कहा शुगर बीपी? लो शुगर तो डॉक्टर साहब आप ही की दवाई चल रही, दो साल से आप ही की दवाई खा रहा हूँ। <laughs> मेरी दवाई खा रहे हैं दोस्तों से, हाँ, मुझे क्या याद रहेगा दो साल पहले आप आए थे। अच्छा और बीपी? लो डॉक्टर साहब वो भी आपकी दवाई, दो गोली सवेरे खाता हूँ, एक गोली शाम को खाता हूँ। अरे जो जो पूछता गया ना सब निकलता गया। सर्वाइकल वो भी है, ग-, घुटने वो ख़राब हैं, मतलब कोई ऐसी बीमारी थी जो नहीं थी। मैंने कहा चल यार अब मेडिसिन लिखता हूँ बंसल साहब को। मैं मेडिसिन लिखने लगा तो मैंने कहा यार एक बार ये भी पूछ लूँ कोई हार्ट प्रॉब्लम तो नहीं है। <laughs> कहा कोई पता नहीं है। मैं कहा बंसल जी कोई हार्ट प्रॉब्लम तो नहीं है? लो अरे डॉक्टर साहब अभी साल भर पहले ही तो दो छल्ले गिरे मेरे, छल्ले मतलब स्टेंट, ब्लॉकेज हो गई थी। मैंने कहा वो कब हो गई? कहते जी बस वही जब, अ, पहला छल्ला तो तब गिरा था जब नोटबंदी हुई थी <laughs> और दूसरा छल्ला तब गिरा जब जीएसटी लगा था। <laughs> मैंने कहा अरे एक बात बताओ, मैं कहा, अ, बंसल जी इतने नोट इकट्ठे क्यों करते हो जो <laughs> छल्ले गिर गए आपके स्टेंट पड़ गए। मैं कहा हमें फीस देते हो तो आप रोते थे, हैं डॉक्टर साहब काम नहीं है काम नहीं है। तो एक बात बताओ, अ, छल्ले गिर गए दो, मतलब दो स्टेंट पड़ गए, तो बड़ा खर्चा हो गया होगा आपका। हाँ डॉक्टर साहब खर्चा तो हो गया, लेकिन ना पहला जो छल्ला गिरा था ना वो तो महँगा गिरा था, पर दूसरा तो मोदी ने सस्ता करा दिया, तो वो तो उसमें तो थोड़ा कम पड़ खर्चा हुआ था हमारा। मैंने कहा अच्छा एक बात बताओ, <laughs> ये छल्ला डलने के पीछे भी मोदी जी, छल्ला सस्ता करने के पीछे भी मोदी जी, मतलब स्टेंट, तो, अ, मतलब इसके लिए मोदी जी जिम्मेदार हैं ना जी। मोदी कहाँ, अब जो होना था वो हो गया। अच्छा मैंने कहा वोट किसको दोगे? मैंने भी ना <laughs> मैं भी थोड़ा सा वो हूँ तीली लगाने वाला, मैंने कहा पूछ ही लूँ, लगे आ तो एक यहाँ पे भी मैं अपना कर ही दूँ दो हज़ार उन्नीस का सर्वे, कौन सा पोल होता है पता नहीं। तो मैंने कहा हाँ जी बताओ वोट किसको दोगे? वोट तो मोदी को ही देंगे। और साहब अब जो भी है जैसा भी है वही काम तो कर रहा ना देश के लिए। देखो कितने cute होते हैं, मतलब कि छल्ले गिर गए सब कुछ हो गया <laughs> लेकिन वोट मोदी जी को ही देंगे। तो ये हैं असली देशभक्त, असली, अ, मोदी जी के भक्त। और मैंने कहा एक बात बताओ, दो हज़ार उन्नीस में जब, अ, मोदी जी आएँगे ना, आपको एक बात बताऊँ, अगला छल्ला फ्री में गिरेगा आपका। <laughs> तो मैंने कहा तब तक इतना सस्ता हो जाएगा, आयुष्मान योजना आ गई है, इसके बाद तो आपका छल्ला फ्री में गिरेगा। ना ना डॉक्टर साहब, भगवान का नाम लो, ये ना कहो तो मुझे तीसरा छल्ला। <laughs> अच्छा ये इतने cute होते हैं बनिया समाज के पेशेंट, मतलब कुछ भी है, देखो इतनी प्रॉब्लम है लेकिन कभी नहीं बताएंगे, इतने हंसते हुए आएंगे, कुछ ना है जी, बाकी सब ठीक है जी, बाकी सब। शुगर देखी तो ढाई सौ, मैंने कहा अरे बंसल जी शुगर भी ढाई सौ, ना थोड़ा बहुत खाने रहना चाहिए, इतनी पहले तो चार सौ रहती सी, अब तो फिर भी बहुत ठीक है डॉक्टर साहब, सब ठीक है, इनके लिए सब ठीक है। और अच्छा कई पेशेंट आते हैं ना, तो जब आते हैं वाइफ के साथ, तो जब <laughs> सब बता लेते हैं ना, फिर वाइफ को बोलते हैं जा तू बाहर जा, <laughs> तू बाहर जा। अरे मैं समझ जाता हूँ ऐसे बाहर <laughs> ये क्यों भेज रहे हैं, पता तो मुझे होता है, लेकिन मैं भी ऐसा अनजान बन जाता हूँ जैसे मुझे कुछ नहीं पता। वाइफ बाहर जैसे ही जाती है ना तो बोलते हैं डॉक्टर साहब काम ठीक से होंदा ना अब। मैंने कहा काम ठीक से ना होंदा, वो सारा दिन तो दुकान में बैठे रहो, काम करते रहो, कौन सा काम नहीं ठीक होता। <laughs> मुझे पता था ये कौन सी बात कर रहे हैं, मैं भी जानबूझ के। बोलता है कि डॉक्टर साहब आप समझा करो, काम अब ना मर्दाना कमजोरी आप समझते हो ना, बहुत ज़्यादा जी, बिल्कुल कुछ काम करने का मन ना करता अब। <laughs> मर्दाना कमजोरी। मैंने कहा एक बात बताओ, आपका हार्ट पच्चीस परसेंट काम कर रहा है, हैं, शुगर आपको है, तो ये सब तो हो गई ना। ना डॉक्टर साहब कोई दवाई दो, ऐसे ना काम चले। मैंने कहा भाई साहब कोई दवाई दे दी ना, ये सोच लो ये छल्ला एक और पड़ जाएगा अभी अगले दिन ही, <laughs> रात गोली खाते हार्ट अटैक हो जाएगा। डॉक्टर साहब वो हल्की फुल्की दवाई तो मैं रोज़ थोड़ी खाऊंगा, कभी कभी खाऊंगा, ऐसा थोड़ी रोज़ थोड़ी खानी हमने। ना डॉक्टर साहब कोई दवाई दे दो, मतलब कुछ भी हो जाए इनको अपनी मस्ती से मतलब है, हार्ट पच्चीस परसेंट काम कर रहा है, कुछ भी हो ताकत की दवाई दे दो, जोश जवानी <laughs> तोबा रे तोबा। मैं कह लो भाई माफ़ करो, ये लो दवाई, <laughs> पता नहीं अब आप अगली बार बिना छल्ले क्या हो गया, छल्ले के साथ आओगे। <laughs> तो ये है हमारे पेशेंट, cute पेशेंट। और वैसे एक बात बताऊं, बनिया समाज के लिए लोग कुछ भी बोलते रहें, पर ये इतने cute हैं और इतने हार्ड वर्किंग हैं कि ना तो ये आरक्षण मांगते हैं, और जितना चैरिटी के हॉस्पिटल इन लोगों ने खोले हुए हैं तो मुझे नहीं लगता किसी और ने भी खोले होंगे। <laughs> वो बात अलग है कि आधे से ज़्यादा बेड तो इनके अपने ही भरे रहते हैं <laughs> बनिया समाज के ही। बीमारियाँ इतनी हैं बेचारों की, कुछ तो खानदानी है, कुछ वैसे बैठ बैठ के हो जाती हैं। तो चलो एनीवेज ये है मेरे बनिया समाज के पेशेंट। अगली बार बताऊंगा <laughs> हमारा पंजाबी समाज जो मैं हूँ, कमीना समाज। <laughs> चलो छोड़ो यार, गाली नहीं दूंगा। और पंजाबियों की बात नेक्स्ट टाइम करूंगा। और ये थे हमारे एक छोटे से प्यारे से बंसल जी। और बंसल जी बहुत सारे हैं भैया, तो अपना अपने ऊपर मत ले लेना, <laughs> ये कॉमेडी है। और दिवाली आप सबको मुबारक हो। और दिवाली पे शुगर के और हार्ट के पेशेंट जो हैं थोड़ा वही सोच समझ के खाना, ये ना हो कोई छल्ला गिर जाए, भले ही कितना भी सस्ता हो गया, छल्ला तो छल्ला है। तो एक गाना भी था, दे जा छल्ला निशानी। बाय दोस्तों, बाय।